Hello and नमस्कार, welcome to study with K Bros. BHU से रिलेटेड बड़ी जानकारी है। BHU ने अपना काउंसलिंग पोर्टल एक्टिव कर दिया है। तो BHU की जो पर्सनल साइट है BHU ऑनलाइन, पे सबसे पहले हम क्लिक करेंगे। BHU ऑनलाइन में फर्स्ट लिंक जो आती है उसको हम क्लिक करके देखेंगे BHU की साइट पर। सबसे पहले BHU की साइट पर जाते ही हमको दो नए नोटिफिकेशन क्लिक करते हुए दिखेंगे कि भाई रजिस्ट्रेशन और काउंसलिंग प्रोसेस और रजिस्ट्रेशन स्टेप्स फॉर कैंडिडेट्स। तो सबसे पहले हम पहले नोटिफिकेशन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं क्या जानकारी है। सबसे पहले नोटिफिकेशन पे यह बताया गया है कि आपकी जो काउंसलिंग है वह ऑनलाइन मोड पर ही की जाएगी, कोई भी ऑफलाइन मोड पर काउंसलिंग नहीं होने वाली है। रजिस्ट्रेशन जो है 20 सितंबर से ही चालू हो जाना है, यानी कि कल रात से ही रजिस्ट्रेशन चालू हो गया है और आपकी प्रेफरेंस फिलिंग जो है वो 26 तारीख से चालू होने वाली है, जिसकी अंतिम तिथि 3 अक्टूबर 2022 रात 12 बजे तक होने वाली है। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जिसको हम देखेंगे और अपने मन में रखेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स में सबसे पहली डेट है ओपनिंग ऑफ रजिस्ट्रेशन पोर्टल 20 तारीख, प्रेफरेंस एंट्री की डेट 26 तारीख है और क्लोजिंग की डेट, सबसे इंपॉर्टेंट डेट क्लोजिंग की डेट है, सबको याद रखनी है, 3 अक्टूबर 2022 से पहले पहले हमको अपने रजिस्ट्रेशन और प्रेफरेंस एंट्री कर लेनी है। फर्स्ट राउंड की जो सीट अलॉटमेंट है 7 से 8 अक्टूबर को होगी। इसके बाद रिजल्ट का सिलसिला शुरू होगा। 10, 12, 14, 15 तक सभी राउंड्स के जो रिजल्ट्स हैं वो आएंगे। पेड सीट की फर्स्ट और सेकंड राउंड काउंसलिंग जो है 15-17 अक्टूबर को हो जानी है। लास्ट में मॉपअप राउंड के बाद 21 तारीख से क्लासेस चालू हो जाएंगी। कुछ यूजी के जो एडमिशन है, फॉर एग्जांपल आर्ट्स और सोशल साइंस के, उनके रिजल्ट्स 19 से 28 अक्टूबर तक आने हैं। पेड सीट्स के 29 से 30 और लास्ट में कमेंसमेंट ऑफ द क्लासेस 31 अक्टूबर 2022 के लिए होंगे। याद रखेंगे ये जानकारी सिर्फ और सिर्फ अफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए है। दूसरे लिंक पर अगर हम क्लिक करें जहां पर रजिस्ट्रेशन स्टेप्स हैं, आइए देख लेते हैं किस तरीके से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके पहले हम बता दें कि रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करना है, क्लिक here to apply. जैसे ही आप यहां क्लिक करते हैं आपके सामने ये इंटरफेस खुलाता है जहां पे आपको अपने यूजर आईडी यानी कि सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर डालना है और पासवर्ड में उसका रोल नंबर फिल कर देना है। अगर आपको लगे कि आपको किसी चीज से प्रॉब्लम हो सकती है तो आप अपने पासवर्ड को बहुत ही आसानी से चेंज कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन में जैसे ही आप साइन इन करते हैं आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आता है। इंटरफेस में सबसे पहले आप, आपका डैशबोर्ड आएगा। डैशबोर्ड पे आपको तीन चीजें देखने मिलेंगी, आपका एप्लीकेशन, प्रीव्यू और मेक पेमेंट। प्रीव्यू आप तभी करेंगे जब आप अपना एप्लीकेशन पूरा भर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले माई एप्लीकेशन में आपको आपकी फुल डिटेल भर देनी है। कुछ डिटेल ऑलरेडी फिल्ड है जो कि आपके एप्लीकेशन नंबर से ले लिया गया है, आपके एप्लीकेशन से कॉपी कर लिया गया है। उस डिटेल को आपको एडिट नहीं करनी है, आपको सिर्फ और सिर्फ अपने एप्लीकेशन डिटेल यहाँ पे भरने हैं जिसमें आपका फिलिंग नहीं हुआ है। दूसरा, आपको अपनी फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो याद रहे उनके रिक्वायर्ड साइज में ही फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। फिर एजुकेशन डिटेल आपको फिल करनी है। जैसे जैसे आप डिटेल फिल करते जाएंगे वैसे वैसे वो जो डिस्क्रिप्शन एरिया है उसका स्टेटस कंप्लीट और टिक होता चला जाएगा। लास्ट में आपको अपने टेंथ ट्वेल्थ मार्कशीट, आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, आपके जो भी सर्टिफिकेट्स हैं, आप उसको अपलोड करेंगे और उसके बाद में आप कंफर्म कर देंगे। जैसे जैसे आप डॉक्यूमेंट अपलोड करते जाएंगे, हमने बताया वो टिक होता चला जाएगा। लास्ट में आप जब अपना फॉर्म देखेंगे तो कुछ इस तरीके का दिखेगा। जब आप अपना पूरा फॉर्म फिल कर लेंगे, फिल करने के बाद आपको उस चीज की पेमेंट करनी है, उसका जो फीस है वो पे करना है। फी पे करने के बाद फी आपकी करीबन दो सौ रुपए है। यूजी काउंसलिंग की फीस दो सौ रुपए है ऑनलाइन मोड में, है ना। तो इसलिए आपको दो सौ रुपए फी करनी है, दो सौ चार टैक्स के साथ आपको पैसे लगने हैं। उसके बाद आपके पास जो इंटरफेस आएगा वो आपको फाइनल पेज आएगा आपके पेमेंट का, और उस पेमेंट को आपको सेव कर लेना है। साथ ही साथ जो फाइनल आपका पेज आएगा उसको भी सेव कर लेना है for future reference. Counselling portal जो है, यहां पे क्लिक करने पे आपको काउंसलिंग पोर्टल दिख जाएगा। काउंसलिंग पोर्टल ओपन करते ही आपको दिखेगा यूजी स्टूडेंट लॉगिन 2022। यहीं पे आपकी सारी काउंसलिंग होनी है, प्रेफरेंस एंट्री भी होनी है, ठीक है। यहां पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अभी तो ये रजिस्ट्रेशन ओपन नहीं हुआ है, ट्वेंटी सिक्स्थ जो डेट है उस दिन को यह पोर्टल भी ओपन हो जाएगा। यहीं पे आपकी सारी काउंसलिंग और फर्दर प्रोसेस जो है वो होने हैं। इसके बाद आपको पर्सनल अपीयरेंस भी वहां पे आपके कॉलेजेस में, आपके पर्टिकुलर फैकल्टी जहां आपको बुलाया जाएगा वहां पे आना है अपने सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ। उसके बाद ही आपका जो एडमिशन है कंफर्म हो पाएगा। सो आई होप आप अपने मार्क्स, अपने जो फीलिंग्स हैं, आपके जो भी डेटा एंट्री है, आप उसको बहुत ही सीरियसली आप उसको एंटर करेंगे, जिससे आपका कॉम में कोई भी गड़बड़ी ना हो। आशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई हो और आपको आपका मनपसंद कॉलेज, आपका मनपसंद डिपार्टमेंट आपको मिल जाए। तो खुश रहिए, मस्त रहिए और stay tuned to study with Kebros.